आई खबर आ गई है शाम साथ बजे सीएम पत की शपत लेंगे देवेंद्र फणनेस जिसकी चर्चा लगातार हम कर रहे थे मौसमी देखिए और ये तै हो चुका है जो जानकारी मिल रही है सुत्रों के मुताबिक दिल के अर्मा आसों में बहे गए नमस्कार दोस्तों ये गाना तो आपने काफी बार सुना होगा जिस तरह से माराष्ट में माविकास अगाडी की सरकार गिरा कर भारती जंता पाड़ी सरकार बनाने के लिए तैयार खड़ी थी अब उन्होंने सरकार बनाने का भी एलान कर दिया आपने आज तक का ये खबर द उस गाने की तरह ख़बर भी बदल गई जियाब महराष्ट के नए मुख्यमंत्री देवेंड फंडविज नहीं बलकी बागी बिडायकों के मुख्या एकनाश सिंदे होंगे देवेंड फंडविज नहीं बलकी एकनाश सिंदे आज साम साड़े साथ बजे मुख्यमंत्री पहले तो लोगा की देवेन फंडवीजी मुख्यमंत्री बनेंगे लेकिन जैसे ही थोड़ी देर बाद ये दूसरी खबर ब्रेक की गई उसके बाद तो ये सोशल मीडिया पर ये गाना चलने लगा कि दिल के अर्मा आसुवा में बह गए अला कि ये अलान खुद माराष्ट क के पूर्य मुख्यमंत्री देवेन फंडवीजी किया लेकिन जब देवेन फंडवीज ने एलान किया कि एक ना सिंदे माराष्ट के नए मुख्यमंत्री होंगे जो सभी कोई हैरान हो गये लेकिन अब जो खबर सामने आई है देवेन फंडवीज माराष्ट के डिप्टी सि मेकर क्यों बने एक ना सिन्दे को उन्होंने सियम पद क्यों दे दिया इस पर एक दस बड़ी बाते हैं अगर आप इन बातों को ध्यान से समझेंगे और सोचेंगे इन बातों पर बिचार कहेंगे तो सायद आपको समझ में आ सकता है कि भारती जनता पाड़ी की इसके पीछे क्या रड़नीती है जिस तरह से आज दोपर में एक प्रेस कॉन्फरेंस जो की सही प्रेस कॉन्फरेंस थी उसमें देवेंट फण्डवीज ने मुख्यमंत्री पत की कमान सिवसेना के बागी नेता एक ना सिन्दे के हाथ में सौपने की खुलेक तौर पर एलान किया लेकिन एक चौकाने वाली वाक्या थी सियासी गलियारों में चंद घंडों पहले जब यह चर्चा चले थी कि देवेंट फण्डवीज माराष्ट के नए मुख्यमंत्री होंगे और एक ना सिन्दे डिप्ती सियम होंगे लेकिन आखिर ऐसा क्या हुआ कि भाश्पा ने अचानक से देवेंट फण्डवीज की जगा एक ना सिन्दे को मुख्यमंत्री बनाने का फैसला किया देवेंट फण्डवीज ने पतकार वारता के दोरान खा कि माराष्ट के मुख्यमंत्री के रूप में एक ना सिन्दे सपत लेंगे सरकार का मेरा बाहर से समर्थन होगा उनने खा क हम इस्तिपे के बाद शुरू से कह रहे थी कि हम राज को मजबूत सरकार देने को तयार हैं। आज एकना सिंदे मुख्यमंत्री पत के रूप में अपनी दावेदारी राज पाल को दिया है। बीजेपी उनके साथ खड़ी है। लेकिन बारती जन्ता पार्टी ने अचानक देवन फर्णवीच की जगा एकना सिंदे को मुख्यमंत्री पत क्यों दे दिया। इसके पीछे जो बात निकल का सामने रही है। पहली बातों की बीजेपी सुत्रों के मुताबिक इस फैसले के पीछे ठोस और बड़ी राजनीती है। दुसरी बात की भारती जन्ता पार्टी ये चाती है की माराष्ट के और देश की लोगों के बीच ये साफ संदेश जाए की अभी भी माराष्ट में सिवसेना की ही सरकार है। तिसरी बात है कि भाजपा की रणनीती है कि सिवसेना एक ना सिंदे के हाथ में पूरी तरह से चली जाए जो कि अभी भी जिस तरह से सिवसेना भी उद्धर ठाकरे के हाथ में है वो भाजपा सोच रही है कि पूरी तरह से सिवसेना एक ना सिंदे के हाथ में चल जाए उसके बात फिर पार्थी जंता पार्टी कुछ बड़ी रड़नीती अपनाएगी चोथी बात है कि एकना सिंदे को मुख्यमंत्री बनाने से ठाकरे परिवार को सिर्षेना से अलग थलग भी किया जा सकता है ये बाते निकल का सामने आ रही है और पांचवी बात की राज के चाटी बात सबसे महत्पूर्ण है कि भारती जंता पार्टी ये संदेश्ट पूरे देश में और माराष्ट में देना चाहती है कि माराष्ट में सत्ता काया बदला और सिउसेना के आंदुरूनी मद भेदो के कारण हुई है असातवी बात की एगना सिंद्र को मुख्यमंत से भारति जंता परड़ी बदला लेना चाहती हैं और आटवी बात जो है एक ना सिंदे को माराष्ट का नया CM बनाने से माना जा रहा है की यानि भारती जंता परड़ी इस बात को मान सकती है की जितने भी सीव सेनक के बचे खुचे नेता बिधायक हैं वो भी एक ना सिंदे क केंप में जूर सकते हैं अब सबसे बड़ी बात की माराष्ट के आगामी विधान सभा चुनाओं में यानि बिजेपी को अगले चुनाओं में एक ना सिंदे को माराष्ट का सीम बनाने की वज़े से फायदे की उम्मीद भी है अब सबसे बड़ी बात है यह और दस्मी बात जोई कि सीवसेना जिस तरह से कमजोर हुई है 40-42 बिधायक जिस तरह से सिंदे गोट में चले गए है उससे माना जरे कि सीवसेना के कमजोर होने से आने वाले बिधान सभा और लोक सभा चुनाओं में भारती जनता पार्टी का सीधा मुकाबला NCP और कांग्रेस से होगा क् सीवसेना जिस तरह से खाली हो गई उनके बिधायक सिंदे गोट में चले गए उससे सीवसेना काफी कमजोर हो गई ते 10 बाते मुक्ष हैं जिस वज़े से मारा सकता है कि भारती जनता पार्टी ने देवेन फर्डवीज को किंग से किंग मेकर क्यों बना दिया और सिंदे को मुख्यमंत्री पत क्यों दे दिया बताते माराष्ट का मामला जिस तरह से काफी दिनों तक चलता रहा और अंत में सुप्रीम कोर्ट तक ये मामला पहुँचा लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने काकि फ्लोर टेस्ट पर कोई रोक नहीं लगाई जा सकती उसके बाद उद्धो ठ ठाकरे ने फेस्बुक लाइब आकर माराष्ट के मुख्यमंत्री पत से इस्तिपा दे दिया फेस्बुक पर उन्हें इस्तिपे का एलान किया अब भारती जंताव पाड़ी ने बारत से समर्थन देते वे एकना सिंदे को माराष्ट का नया मुख्यमंत्री घूशित कर दिय अलकि इस प्रेस कॉन्फरेंस में सिंदे ने भी काय की माविकास अगारी सरकार में समस्या आ रहे थी जिया एक ना सिंदे का कहना है कि यह माराश्ट के विकास के लिए एक साथ आये हैं हम लोगों को माविकास अगारी सरकार में काम करने में समस्या आ रहे थी इस बारे में हम ठाकरे को बताये था, अपना पक्ष समझाने की कोशिस की थी, बीजेपी के साथ हमारा नेचुरल गटवंदन था, हम लोग बाला साहिप के बिचारों को लेकर आगे बढ़े तो, सरकार की और से आखरी में हिंदूत को लेकर फैसले लिये गए, अलकि एक ना सिंदे के मुख् सरत्पवार ने अपनी पहली प्रिटिकलिया दी है, सरत्पवार का कहना कि एक ना सिंदे को माराष्ट के नयमुख्यमन्तरी के रूप में चुने जाने पर बढ़ाई, पूरी उमीद है कि उनके द्वारा माराष्ट के हितों की रच्छा की जाएगी, उनके कहना है कि प्रितिरा चौहार के बाद 17 जिले से ब्यक्ति को मुख्यमंत्री बनाया जाने को लेकर वो बहुत खुश हुए हैं। अब तक सीवसेना की तरफ से या फिर उद्धो ठाकरे की तरफ से कोई प्रितिक्रिया सामने नहीं आई है।